क्यूंकि आपने महाभारत, रामायन और इन सभी शास्त्रों की बात की और हम इनकी बाते कर रहे हैं क्या मैं कुछ कह सकता हूँ? जी देखे हमें ये समझना होगा कि शास्त्र क्या है हमारे शास्त्र और इतिहास बहुत ही जीवन तरीके से लिखे गए थे एक महा काव्य एक जीवन तरूप में लिखा गया इतिहास है ताकि ये आपके लिए हर समय मददगार हो देखे आधुनिक तरीका इतिहास लिखने का पश्चिमी तरीका ऐसा है एक राजा आया उसने इतने लोगों को मारा उसने ये किया वो किया और मर गया फिर अगला आया उसने ये किया वो किया और मर गया इसका आप क्या करेंगे मेरा मतलब हजार साल पहले कोई जिन्दा था या मर गया था इससे आपको क्या फर्क पड़ता है पर जब आप रामायन महाभारत पड़ते हैं तो ये जीवन्त कहानिया हैं ताकि आप आज भी इन से संबंद बना सकें तो ये वाकई अतीत से सीखना हुआ क्योंकि इंसान होने का अधार सिर्व ये है कि हम दूसरों के अनुभव से सीख सकते हैं हमारे साथ बकवास होनी जरूरी नहीं है किसी के साथ कुछ होता देख कर हम सीख सकते हैं शायद वो 5000 साल पहले हुआ हो तब भी उनका जीवन देख कर हम अपना जीवन ठीक कर सकते हैं इसलिए बहुती जीवन तरीके से लिखे गए इतिहास को शास्त्र नहीं माना जाना चाहिए महाभारत या रामायन शास्त्रों जैसे नहीं है वो सिर्फ कहानिया है इस तरह से लिखा गए इतिहास जो हमेशा लोगों के जीवन में मददगार बना रहेगा बिलकुल सही है मैं यही कह रही हूँ महाभारत और रामायन का हमारे समाथ से बहुत बड़ा संबंध है और जब आप रामायन को देखते हैं तो सीता के साथ जैसा व्यवार किया गया था महिलाओ के ऐसे उधारन देखकर पुरुष उनके साथ वैसा ही व्यवार करना चाते हैं इससे निश्चेत रूप से भारतिय पुरुषों के मन पर असर हुआ है इस बारे में कोई शक नहीं है क्योंकि आपने कहा था कि ये चीजे हम अतीद से सीखते हैं और हमने उन पर नाटक बनाए हैं उन्हें बहुत अच्छे से प्रस्तुत किया है बड़े बुड़े कविताएं सुनाते हैं रोजाना ये कहानिय सुनाई जाती है तो मेरा आप से प्रश्न है जब आप इन चीजों से सीखते हैं जब आप पीडियों तक रामायन, महाभारत और ऐसी कहानियों से सीख रहे होते हैं तो हम कैसे उमीद करें कि आज के भारती पुरश अपनी पत्नी के साथ ऐसा वहवार नहीं करेंगे जैसा सीता के साथ हुआ था या दौपती के साथ हुआ था मेरा मतलब है इस पीडि के लिए हम वाकई समझना चाते हैं कि हम कैसे इन चीजों को बुलाए जो हमने अपने जीवन में सीखी है और एक नहीं शुरुआत कैसे करें ताकि एक महिला को एक व्यक्ती के रूप में एक जीवित इनसान के रूप में सम्मान मिले हम अपने बच्चों को ये कैसे सिखाए यही मैं सीखना चाती हूँ मैं महिलाओं से पूछता हूँ क्या वो खुद के साथ सीता जैसा बरताव किया जाना पसंद करेंगी मैं आपको समझाता हूँ मान लीजिए मान लीजिए कि आप उत्तर प्रदेश में रहती हैं आज नहीं पांच हजार साल पहले और एक आदमी ने श्री लंका से आकर आपका अपहरंट कर लिया क्या आप एक ऐसे शक्स को पसंद करेंगी जो आपको खोजने के लिए श्री लंका जाएगा या वहीं किसी दूसरे से शादी कर लेगा क्योंकि वो राजा था मैं आपसे मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आप जीवन में कैसा आदमी चाहती है वो आदमी पैदल श्री लंका गया लडाई लडी पूरा शहर जला दिया अपनी पत्नी को वापस लाने के लिए ये चोटी बात नहीं है पर उन्होंने अपनी पत्नी की अगनी परीक्षा ली उन्हें अपनी पत्नी पर भरोसा नहीं था देखे हम शब्दों को गलत समझ रहे हैं अगनी परीक्षा का मतलब ये नहीं है कि उन्हें आग में जाना था इसका मतलब है कि कोई परीक्षा जरूरी थी क्योंकि वो राजा हैं, हर कोई उन्हें एक आदर्श के रूप में देखता है वो कैसे व्यवहार करते हैं, क्या करते हैं, ये बहुत महत्वपून है क्योंकि पूरे देश का जीवन उन पर निर्भर है आज यही सबसे बड़ी समस्या है इस देश में ये ध्रितराष्टर सिंड्रोम है, तब से लेकर अब तक ठीक है, तो वो उन दिनों में एक मिसाल कायम कर रहे थे वो गर्भवती थी, फिर भी मतलब है कि उनके बेटे पेट में राजा के लिए बेटे महत्वपून होते हैं क्योंकि ये एक सामराज्य है, पर फिर भी वो उन्हें जंगल भेज देते हैं क्योंकि वरना देश में परिशानिया होंगी आप इसे गलत चीज मान रहे हैं मुझे लगता है कि देश में ऐसे प्रधानमंत्री और नेता होने चाहिए ताकि चाहे जो भी हो जाए, राष्टर के भलाई के लिए वो वही करें जो जरूरी है